दरभंगा जिले के लोगों के लिए मुख्यमंत्री ने एक साथ कई सौगात दिए हैं। जिले के कुशेश्वर स्थान में बाढ़ पीड़ितों से मिलने के बाद मुख्यमंत्री अचानक से सड़क मार्ग से जल संसाधन सह सूचना जनसंपर्क विभाग के मंत्री संजय कुमार झा के साथ दरभंगा के लिए निकले। इससे पहले उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर को दरभंगा एयरपोर्ट पर भेज दिया। सड़क मार्ग से आने के दौरान उन्होंने स्टेट हाईवे छप्पन की हालत देखी। जर्कले सड़क पर ट्रैफिक को देखते हुए मुख्यमंत्री ने तत्काल विभाग के प्रधान सचिव को गाड़ी से ही फोन किया। फोन पर इस सड़क की चौड़ाई सात से बढ़ाकर दस मीटर करने का आदेश दिया। रास्ते में सकरी के पास दोहरा बहेरा की ओर जाने के दौरान टूटी सड़क की मरम्मत का काम बुधवार से ही शुरू करने को कहा। मुख्यमंत्री के साथ चल रहे मंत्री संजय कुमार झा ने बताया कि मुख्यमंत्री दरभंगा के विकास को लेकर आरंभ से ही बेहद गंभीर रहे हैं। उन्होंने मंगलवार को एन छप्पन की चौड़ाई डेढ़ गुना बढ़ाने का आदेश दे दिया है। साथ ही बीच में टूटी सड़क की मरम्मत का काम भी बुधवार से ही शुरू हो जाएगा। इसके लिए पटना से तकनीकी विशेषज्ञों की टीम सीधे कार्यस्थल पर पहुंचकर काम शुरू करेगी। मंत्री ने बताया कि सड़क की चौड़ीकरण व मरम्मत कार्य का आदेश देते हुए मुख्यमंत्री सीधे दरभंगा एयरपोर्ट पहुंचे। यहां उन्होंने एयरपोर्ट की चारदीवारी व परिसर की सुरक्षा के लिए जल संसाधन विभाग की ओर से किए गए कार्यों को देखा। साथ ही कहा कि दरभंगा हवाई अड्डा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हवाई अड्डा बनाने के लिए राज्य सरकार शत प्रयत्नशील है। उन्होंने कहा कि यहां की चारदीवारी को ऊंचा करने के लिए संबंधित अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। कहा कि एयरपोर्ट की सुरक्षात्मक कार्यों को तत्काल पूरा कर लिया जाना है। इसके लिए राशि पहले से ही आवंटित की जा चुकी है। वहीं जमीन अधिग्रहण की बात मंत्री ने बताया कि पहले से ही सरकार ने पूर्व के प्रस्ताव के अनुरूप 31 एकड़ जमीन की अधिग्रहण के लिए राशि आवंटित कर दी है। अब नए सिविल एंक्लेव का निर्माण अंतर्राष्ट्रीय मानकों को केंद्र में रखकर कराया जाना है। सो अब इकतीस एकड़ की जगह अठहत्तर एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया जाना है। इसके लिए सरकार शीघ्र ही कैबिनेट की बैठक कर शेष जमीन के लिए भी राशि स्वीकृत करेगी। मुख्यमंत्री जी दरभंगा एयरपोर्ट के विकास को लेकर शत प्रयत्नशील रहे हैं। अब वह दिन दूर नहीं जब दरभंगा एयरपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनकर पूरी दुनिया में उभरेगा।
इस न्यूज के प्रस्तुत करता है city centre the complete multi brand menswear showroom Subhash Chowk Darbhanga.
branded कपड़ों में US Polo, Flying Machine, Lawman.
Lee exclusive showroom Subhash Chowk और दैनिक कौमी तंजीम न्यूज़पेपर दरभंगा।